हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम rrb ntpc 2019 के expected cut off के बारे में analysis के साथ जानेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें, जिससे से, से आपको यह पता चल जाएगा कि आपने जो एग्ज़ाम दिया है, अटेम्प्ट किया है, आप SAFE ZONE में है या नहीं। क्या आपको CBT 2 के लिए प्रिपेयर अभी से स्टार्ट कर देना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए वीडियो, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक इम्पोर्टेंट जानकारी देना चाहूँगा। मैं आरआरबी ग्रुप डी के लिए, ग्रुप डी के लिए मैं इस चैनल पे जितने भी प्रीवियस ईयर के ग्रुप डी में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका सॉल्यूशन लेकर के इस चैनल पे आ रहा हूँ। मतलब मैं दो तीन वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। बाकी जितने भी एग्जाम हो चुके हैं आरआरबी ग्रुप डी के, सभी का सॉल्यूशन इस चैनल पे आपको देखने को मिलेगा और कैसे क्वेश्चन को एग्जाम में सॉल्व किया जाता है प्रॉपर तरीके से आपको इस चैनल पे इसकी पूरी जानकारी मिलेगी। तो अगर आप ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए, आज का जो वीडियो का मकसद है expected cut off के बारे में जानकारी देना, तो उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। इससे पहले ntpc का एग्ज़ाम 2016 में भी हो चुका है। अब जो है 2019 का जो वैकेंसी आया है उसका एग्ज़ाम अभी 1 से लेकर के सिक्स्थ फेज तक हो चुका है। कुछ 4 से 5 लाख बच्चे का एग्ज़ाम होना अभी भी बाकी है, क्योंकि वह पेंडेमिक के कारण नहीं हो पाया है। जैसे पेंडेमिक ख़त्म होगा, बाकी जो बचे हुए सेवेंथ फेज होगा उसका भी एग्ज़ाम बहुत जल्दी देखने के लिए आपको मिलेगा। तो देखिएगा आप लोग, बहुत सारे लोग ये कंपेरिजन कर रहे होंगे कि 2016 से के कट ऑफ से इस जो 2019 का वैकेंसी है उसके कट ऑफ से कंपेयर कर रहा है। तो 2019 और 16 में दोनों में कंपैरिजन बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि क्या है, देखिए या यहाँ पर वैकेंसी का जो डिफरेंस है काफ़ी ज़्यादा है। मतलब अभी जो है वैकेंसी वह 2 टाइम से भी ज़्यादा है। और जो 2016 में अपीयर्ड हुए थे कैंडिडेट वह 68 टू 70% कैंडिडेट अपीयर हुए थे। लेकिन सबसे खुशी की बात यह है कि अगर 2019 का एग्ज़ाम दिए हैं तो इसमें बहुत ही कम 56 टू 70 परसेंट ही किसी किसी जोन में अपियर्ड हुए हैं। ये आपको आरटीआई के माध्यम से बहुत सारे छात्रों ने आरटीआई आरटीआई डाला था, उसके माध्यम से इनकी जानकारी मिली है, लेकिन अभी ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुआ है कि 2019 में कितने स्टूडेंट अपियर्ड हुए हैं। अराउंड इतना ही 56 टू 17 जोन वाइज ये डाइफर कर रहा है, तो उसमें स्टूडेंट अपियर हो रहे हैं। रीजन पता ही होगा आपको, बहुत सारे असुविधाएँ थी इस साल क्योंकि पेंडेमिक है, तो बहुत सारे लोग एग्जाम सेंटर तक पहुँच ही नहीं पा रहे थे। तो चलिए, तो इस कारण से क्या है, 2016 में तो देखे होंगे बहुत सारे जोन में कट ऑफ काफ़ी 80 के पास भी चला गया था, 80 प्लस भी चला गया था, लेकिन 2019 में क्या है, ऐसा नहीं होने वाला है। तो चलिए अब जो हम लोग बात करते हैं कट ऑफ कैसे है, तो आप लोगों ने ये एनालाइज किया होगा या फिर सुना भी होगा या फिर बहुत सारे वीडियो में देखा होगा, बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो मतलब 90 परसेंट अब मान लीजिए स्टूडेंट ऐसे हैं जिसका जिन्होंने अटेम्प्ट किया है 75 प्लस, क्योंकि जो फंस रहे थे लोग, जो जीके का परसेंट था 40, उसमें लोग बहुत सारे फंस रहे थे क्योंकि जो डीपली क्वेश्चन पूछे जा रहे थे जीके से, तो लोगों का कुछ अटेम्प्ट कम रहा है। 75 90 परसेंट स्टूडेंट का जो एवरेज अटेम्प्ट रहा है 75। अगर वो अटेम्प्ट 75 किए हैं, लेकिन आपने ये भी एनालाइज किया होगा या फिर मैंने जो एनालाइज किया है बहुत सारे बच्चों से डाटा लेकर के, उन्होंने ये पाया है कि कम से कम 10 से 15 क्वेश्चन उन्होंने गलत ही अटेम्प्ट कर दिए हैं। ठीक है, सपोज कर लेते हैं कोई स्टूडेंट मतलब ऑन एवरेज 75 अटेम्प्ट किए हैं, अगर 10 से 12 अगर उन्होंने गलत अटेम्प्ट कर दिए हैं तो उसके जो मार्क्स बन रहे हैं 63, 63 ही नहीं, इसमें से निगेटिव भी होगा कितना, तो 1/3 यानी 12 का 1/3 भी तो निगेटिव चला जाएगा, मतलब आपको अराउंड 59 के अराउंड में अगर उसके मार्क्स आ रहे हैं। ठीक है, लेकिन अगर आपने अटेम्प्ट, आपका जो अटेम्प्ट सपोज कर लेते हैं, अगर आपने अटेम्प्ट किसी बच्चे ने 75 किया है, ठीक है, 10 से 12 गलती गलती करके नेगेटिव करने के बाद आपको इनको 59 आ रहा है, लेकिन अगर आपने 60 अटेम्प्ट किया है और आपको 100% एक्यूरेसी है, तो कहीं ना कहीं इस स्टूडेंट से आपका आप काफ़ी बेटर कंडीशन में है, क्योंकि जो है नॉर्मलाइजेशन जब होगा तो आपका जो इंक्रीज होगा मार्क्स में काफ़ी ज़्यादा होगा कंपेरिजन टू 75 वाले के मार्क्स में। तो आपको ये ध्यान नहीं रखना है आपने कितने अटेम्प्ट किए हैं, आपको ये ध्यान रखना है कि आपने एक्यूरेट कितने मार्क्स को किए हैं। ठीक है, तो चलिए तो हम लोग बात कर लेते हैं इसके कट ऑफ के बारे में। तो जो कट ऑफ जो रहने वाली है ऑन एवरेज जो हमने अब बात किया अभी, Seventy five almost ninety percent student attempt किए हैं, सेवेंटी फाइव प्लस, कुछ एक्सेप्शन है जिन्होंने नाइन्टी भी किए हैं। तो इसमें सब बातों पे आपको ध्यान रखना है। कुछ लोग नाइन्टी फाइव भी बता देंगे आपको इतने अटैम्प्ट किए हैं, तो कुछ जेन्युइन है इसमें से, कुछ तो है नाइन्टी अटैम्प्ट किए हैं, लेकिन बहुत सारे जो बता रहे होंगे सभी सभी वो फेक बता रहे होंगे, ठीक है। तो आपको इस सब इधर उधर की बातें ध्यान रखना है। Seventy five on average analysis करने के बाद पता चल गया होगा सेवेंटी फाइव प्लस लोग स्कोर मतलब अटैम्प्ट किए हैं, उनका जो स्कोर आ रहा है वो आ रहा है सिक्सटी निगेटिव करने के बाद ऑन एवरेज। मैं नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपने भी इस कैटेगरी में है, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, ठीक है, अगर आप जनरल अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, अगर आप सिक्सटी प्लस अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो आप सेफ जोन में हैं। आपको अभी से CBT 2 की प्रिपरेशन कर दी कर देनी चाहिए। अगर आप ओबीसी से हैं, अगर आप 55 प्लस आपका मार्क्स आ रहा है तो आप खुद को क्वालिफाइड समझे। एससी एसटी के हैं, 48 प्लस अगर आपने स्कोर कर रहे हैं तो आप ये माने कि आपका सिलेक्शन CBT 2 के लिए ज़रूर होगा, क्योंकि वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, उसका 20 टाइम्स C B two C B T two के लिए कॉल किया जाएगा, तो इसलिए कट ऑफ काफ़ी लो जाने वाली है, क्योंकि ये जो पेंडेमिक है इसमें बहुत सारे स्टूडेंट अपीयर ही नहीं हुए हैं, ठीक है। तो अगर आपने अपीयर हुए हैं और ये जनरल कैटेगरी 60 प्लस कर रहे हैं, 55 प्लस कर रहे हैं और एस सी एस टी से 48 कर रहे हैं, तो आपको अभी से CBT 2 की प्रिपरेशन कर देनी चाहिए। मैं जो ये मार्क्स बता रहा हूँ ये मार्क्स बिफोर नॉर्मलाइजेशन है, ठीक है। तो अगर आप इतना आ रहा है, अगर सपोज कर लेते हैं आपको 60 अगर मार्क्स आ रहे हैं और आपका शिफ्ट मॉडरेट में था, तो आपको अगर मॉडरेट में था, 60 था, एक्यूरेसी आपको अच्छा था, तो आपका यही स्कोर 80 प्लस हो जाएगा। यहीं ओबीसी की बात करेगा, सेवन फिफ्टी फाइव अटैम्प्ट किए हैं, एक्यूरेसी अच्छा था, मॉडरेट या फिर टफ लेवल में था, तो आपका यहाँ से 75 प्लस या फिर 80, मतलब अगर आपका लेवल पे डिपेंड करता है और एक्यूरेसी पे, अगर अटैम्प्ट कम किए हैं, एक्यूरेसी मेंटेन करके रखे हैं, तो आपको जो नॉर्मलाइजेशन मार्क्स में जो इंक्रीजमेंट इंक्रीमेंट होगी उसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो ये भी एक फैक्टर रहेगा, ठीक है। तो अगर आप इस कैटेगरी में आ रहे हैं और इतना मार्क्स स्कोर कर रहे हैं तो आपको तैयारी अभी से CBT 2 के लिए कर देनी चाहिए। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग यहीं कंप्लीट करते हैं, लेकिन हम स्टेट बाय जोन वाइज हम कट ऑफ लेकर के आएंगे नेक्स्ट वीडियो में। उस वीडियो में आपको पता चल जाएगा किस जोन से कितनी वैकेंसी थी और उसमें कितनी कट ऑफ जाने वाली है। वो वीडियो भी मैं लेकर के आऊँगा बहुत जल्द ही इस चैनल पे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।